आज हम बात करेंगे कि कौन सा जो पोधा है वो पैरेनियल है हमेसा चलने वाला सालो चलने वाला पोधा है और बीना किसी देख रहे कि अगर हम दो-तीन दिन पानी नहीं भी दे तो पोधा बहुत ही आसानी चलते रहेगा बीना किसी परेशानिक है तो यह देखिए मदर आप 1000 वह भूँत ही अच्छा पोधा है when different funds बाने लगता है जेखिए और यह बहुत ही अच्छा इशते में झोलवन घुट होता है और खूब शारी च्छोड़ीं निकलते रहते रहते हैं और इस पौधे को आप लगाईए इस और लिन穴गर पानी देंगे तो बहुत ही असानी चलते रहेगा इसको भी लगा सकते हैं यह पोधा सालो चल ऐसे ही हरा भरा रहता है और इसमें ने बेवी प्लांट निकलते रहते हैं यहां से देखें और इसके लाएं डेविल्स बैक बोन है यह भी पोधा आप एक बार लगा लेजिए तो यह खतम नहीं होगा इसको अगर ह प्लांट बहुत ही अच्छा प्लांट होता है यह नागदून का पोदा है इसमें और इसकी पत्यां खराब हो गई है लेकिन अभी जैसे अब देखें फरवरी का महीना आ रहा है खुब सारे इस पर नए नहीं पत्या आएंगे और बहुत ही अच्छा यह एकदम से भर जाएगा पत्यों से यह इसके अला आप यह कनेर का भी पोधा लगा सकते इसको भी आप दो चार दिन पानी नहीं देंगे तो भी यह पोधा चलते रहेगा कोई दिक्कत वाली बात न दोस्तों से हरा भरा हो जाएगा और यह जो पोधा है कि घर्मियों में खुब सारे फूल देता है इस पोधे को भी आप लगा सकते हैं इसके बाद यह कर्पूर वैली का पोधा है इसको आज्वाइन प्लांट भी बलते हैं क्योंकि इसकी पत्तियों का जो इसमेल है और यह रहता है और इसकी जो ग्रोथ है बहुत ही आशानी से हो जाती है कहीं भी एक पत्ती इसकी गिरती है और उससे नया पॉधा त्यार हो जाएगा और यह दोस्तों यह जेट प्लांट है यह चोटी सी कटिंग हमने लाए था इतनी सी कटिंग हमने ले करका आथा और इसको कर रहा है और यह हैंगिंग बास्केट ही बना है यह देखे इसमें हम बाद में रस्टी बांद के और इसको हैंक करेंगे तो यह जब पूरी तरह से अच्छे से इसमें फैल जाए फिर हम इसको ऐसे ही करेंगे और यह जो पॉधा है इसको भी हम तीन-चार दिने पानी नही पॉधे को हम पानी बहुत कम देते हैं और इस पॉधे को अगर 4-5 दिन रहा बात नहीं नहीं देंगे तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है यह पॉधा चलते रहेगा ऐसे ही है और जब हम पानी इसमें देंगे तो इसकी ग्रोध होनी लएगी फिर यह देखे इसके बा है और इस तरह के जो हमारे पास पानी नहीं भी देंगे तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है यह पौधा चलते रहेगा और ज्यादस ज्यादा अगर हम 10-15 दिन 20-25 दिन भी इसमें पानी नहीं देंगे इसकी पत्तियां सुख जाएंगी लेकिन हम जैसे इसमें पानी देंगे जरूरत नहीं है और यह बहुत ही अच्छेस चलते रहता है और इसमें हम अगर छूट गया यह पानी नहीं भी दे पाया 10-15 दिन तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है पौधा मरेगा नहीं फिर आप जैसे पानी देना ही स्टार्ट करेंगे इन नई ग्रोथी स्टार्ट कर झार्ट झार्ट